दोस्तों, आपके पास अमेजन firestick है, एक tv है और soundbar है, लेकिन tv में आपके HDMI ARC और optical पोर्ट नहीं है, तो क्या इस कंडीशन में आप अपने soundbar को tv से और firestick से कनेक्ट कर पाएंगे? बिल्कुल कर पाएंगे। और दोस्तों, आपको एक नहीं, आपको तीन ऐसे ऑप्शन बताऊंगा जिसके थ्रू आप अपने amazon firestick को soundbar और tv से कनेक्ट कर पाएंगे। और इवन आपका 5 पॉइंट channel और आपका Dolby Atmos soundbar है वो भी आप कनेक्ट कर पाएंगे, वो भी मैं इस video में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं और सारी डिटेल आपको आगे बता, बता देता हूँ कि कैसे आप अपने firestick को soundbar से और tv से कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो ऑप्शन मैं बताने जा रहा हूँ वो ब्लूटूथ के द्वारा है। तो ब्लूटूथ का ऑप्शन काफ़ी सिंपल है, इसके थ्रू आप अपनी soundbar को amazon firestick से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। इस पर tv के ऊपर डिपेंडेंसी आपकी खत्म हो जाती है। इवन आपके जो ब्लूटूथ हेडफोन्स हैं और आपका क्या है कि ब्लूटूथ जो स्टीरियो स्पीकर्स वगैरह होंगे आपके घर में, वो भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं बताता हूँ कैसे करना है। आप जैसे firestick की सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिलेगा रिमोट एंड ब्लूटूथ डिवाइसेस, ये वाला ऑप्शन है यहाँ पे, इसको सेलेक्ट करना है आपको यहाँ से। इसके बाद में आपको जाना है अदर ब्लूटूथ डिवाइसेस, तो इसमें आपको एक ऑप्शन आएगा ऐड ब्लूटूथ डिवाइसेस, तो इसको ऐड करते हैं यहाँ से। अब इसके बाद में आपको क्या है कि इसमें ऑप्शन आएगा सर्चिंग फॉर ब्लूटूथ डिवाइसेस, तो आपको soundbar को पेयरिंग मोड में करना है, ब्लूटूथ मोड में। तो soundbar की सेटिंग में बताता हूँ दोस्तों। soundbar के रिमोट में जैसे आप देख सकते हैं ये सैमसंग की soundbar है, पेयर का एक बटन है ब्लूटूथ पेयर, तो इसको सेलेक्ट करता हूँ तो बीटी मोड आ गया, पेयरिंग मोड में आ गया। अब आपका यहाँ देख सकते हैं ये अपने आप सर्च कर लिया इसने amazon firestick ने Samsung soundbar Q nine hundred, तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से रिमोट से, ये सेलेक्ट कर लिया, पेयरिंग द डिवाइसेस आ रहा है। इसके बाद में ये आपका देख सकते हैं डिवाइस कनेक्टेड, आपकी डिवाइस कनेक्ट हो गई। अब आपका जो है amazon firestick से soundbar है ब्लूटूथ मोड में कनेक्ट हो गई है। अब कुछ प्ले करके देख लेते हैं, जैसे इसको बैक करता हूँ मैं, कुछ कंटेंट प्ले करके देखते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से आप ब्लूटूथ के द्वारा अपनी amazon firestick को soundbar से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये वाला एक ऑप्शन हो गया, काफ़ी अच्छी 2.1 channel की साउंड इसमें आपको मिल जाएगी, स्टीरियो म्यूजिक आपको मिल जाएगा। और दोस्तों, दूसरा ऑप्शन आपको बताता हूँ, अगर आपको 5.1 channel की soundbar कनेक्ट करनी है amazon firestick से तो वो कैसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। इवन आपका tv में HDMI ARC और optical पोर्ट नहीं है, तो उसके लिए दोस्तों एक आपको HDMI to optical converter की जरूरत पड़ेगी। तो उस कन्वर्टर के थ्रू आप optical पोर्ट से अपनी soundbar कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आगे डिटेल में आपको बता देता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये HDMI to optical converter है, तो इस साइड में HDMI इन में हम amazon firestick को कनेक्ट कर देंगे और यहाँ से optical पोर्ट से soundbar को कनेक्ट कर देंगे। और इसमें एच डी टी वी आउट ये पोर्ट है, इससे मैं tv को कनेक्ट कर सकता हूँ। तो ये वाला कनेक्शन इस तरीके से आपका कंप्लीट हो जाएगा। एक पावर अडेप्टर की भी जरूरत पड़ेगी इसमें, तो सारा कनेक्शन मैं आपको बताता हूँ। पहले पावर अडेप्टर से इसको कनेक्ट कर देते हैं, पावर केबल से। ये आपका पावर केबल से कनेक्ट कर दिया मैंने। अब क्या है कि amazon firestick है, इसको मुझे कनेक्ट करना है इसके HDMI इन में। आप देख सकते हैं HDMI इन का ऑप्शन है, ये मेरा यहाँ पे कनेक्ट हो गया amazon firestick. दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक चैनल सेलेक्टर का ऑप्शन भी है, यहाँ पे 2.1 चैनल और 5.1 चैनल आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से 5.1 मैंने सेलेक्ट कर दिया। इसके दूसरे साइड आप देख सकते हैं HDMI out का एक ऑप्शन है, तो HDMI cable से इसको कनेक्ट कर देता हूँ मैं, और एक साइड में tv के HDMI port से इस केबल को कनेक्ट कर देता हूँ। तो आपका ये कनेक्शन कंप्लीट हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं लाइट भी एक आ गई है, ग्लो हो गई है, तो आपका कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। और इसके बाद optical पोर्ट से दोस्तों हम इसको soundbar को कनेक्ट करेंगे। इसमें एक ऑप्शन और है, आप देख सकते हैं दो आर सी ए पोर्ट भी है, तो इसके थ्रू भी आप ऑक्स पोर्ट से अपनी soundbar को कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको दूसरी टाइप की केबल की जरूरत पड़ती है पड़ेगी, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं ये कि केबल है, इसमें इस साइड में आर सी ए पोर्ट वाली केबल है और इस साइड में आपकी हेडफोन वाली three point five M M jack वाली केबल है। तो आप ऐसे भी कनेक्ट कर सकते हैं अपनी soundbar को, जैसे इधर से आप कनेक्ट करेंगे ये आपका कनेक्शन ऐसा हो जाएगा, और दूसरी साइड से आप अपने soundbar के ऑक्स पोर्ट में इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो 2.1 चैनल ऐसे मिल जाएगा। अभी 5.1 चैनल के optical पोर्ट से आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। तो जैसे optical केबल से हम इसको कनेक्ट कर देते हैं यहाँ से, आप देख सकते हैं ये आपका इस साइड से ऐसे कनेक्ट हो जाएगा, ये optical पोर्ट से कनेक्ट हो गया। amazon firestick यहाँ लगी हुई है और HDMI out से tv कनेक्ट है आपका। तो ये optical पोर्ट का दूसरा जो एंड है वो अब कनेक्ट कर देते हैं हम soundbar में। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है एक डिजिटल ऑडियो इन optical का, तो यहाँ पे इसको soundbar को यहाँ से कनेक्ट कर देते हैं। ये दोस्तों आपका कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब इसमें soundbar की सेटिंग में HDMI आपका ये सोर्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं, HDMI 1 2 है, इसका तो वाईफाई है, ब्लूटूथ है, तो D direct in E R C और optical इसी में ये सैमसंग की soundbar है, एक ही ऑप्शन में काम करता है, चाहे H D M I E R C या ए आर सी से आपको कनेक्ट करना है, चाहे optical से, तो सेम ही सोर्स ये सेलेक्ट होगा। तो ये आपका सेलेक्ट है। और दोस्तों tv में सेटिंग में जाके हम H D M I source select कर लेते हैं, तो जो आपका ये कनेक्टेड है वो H D M I source select हो जाएगा यहाँ से। दोस्तों ये आपका सेटअप कंप्लीट हो गया। आप देख सकते हैं इसमें optical केबल के थ्रू तो मेरा soundbar कनेक्टेड है, और जो सोर्स में मैंने डायरेक्ट इन सेलेक्ट किया हो या फिर optical आप सेलेक्ट कर लीजिए as per your sound bar. और इसके अलावा आप देख सकते हैं amazon firestick आपके HDMI इन में लगा हुआ, आउट से आपका tv कनेक्टेड है, और tv के सोर्स से वही HDMI port मैंने सेलेक्ट किया हुआ जो कि आपका इस HDMI cable से कनेक्टेड है। तो ये सारा आपका सेटअप हो गया। इसमें एक्चुअली एक प्रॉब्लम ये आती है दोस्तों, जैसे 5.1 चैनल मैंने सेलेक्ट किया हुआ भली, लेकिन इसमें क्या है कि tv में ये आपको साउंड आती रहती है, दोनों में soundbar और tv में साउंड जाती है। तो tv के रिमोट से आप जो tv की साउंड है उसको म्यूट कर दीजिए या जीरो कर दीजिए। जैसे दोनों में साउंड इसकी आती है तो मैं इसको म्यूट कर देता हूँ, यहाँ पे जीरो कर दिया मैंने, तो ये चीज़ आपको करनी है। और दूसरी चीज़ क्या है दोस्तों, ये जो आपका HDMI एक्सट्रैक्टर है, HDMI to optical converter, ये 4K का है, लेकिन H D C P two point two को सपोर्ट नहीं करता है। तो आपका नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो ऐसे जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको 4K कंटेंट आपको वॉच करना है, उसमें वो फुल एच डी में ही चलेगा, 4K में नहीं चलेगा। जबकि आपका यूट्यूब में आपको इसके थ्रू आप 4K कंटेंट भी देख सकते हैं, क्योंकि H D C P two point two compliant नहीं है। लेकिन इसमें 5.1 चैनल का साउंड आपको मिल जाएगा, वो टेस्ट करके आपको दिखा, दिखा देता हूँ। एक तो नेटफ्लिक्स में टेस्ट कर लेते हैं और एक हॉटस्टार वगैरह में टेस्ट करके देख लेते हैं। तो जैसे नेटफ्लिक्स में हम जाते हैं, दोस्तों ये देख सकते हैं आर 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 मूवी है, ये 5.1 channel यहाँ पे शो कर रहा है। इसके अलावा इसमें आपका फुल एच डी भी शो कर रहा है, एच डी आ रहा है, फोर के नहीं आ रहा है, और Dolby Atmos भी शो नहीं हो रहा है। यानी कि अभी आपका optical पोर्ट से कनेक्टेड है optical केबल के थ्रू, तो 5.1 channel का surround sound इसमें आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको इस सेटअप में 5.1 channel surround sound आप इंजॉय कर सकते हैं अपनी soundbar में। इवन आपका जो tv में optical H D M I R C port नहीं है। जैसे रिज्यूम प्लेइंग करते हैं तो यहाँ पे अदर सेटिंग्स में जाते हैं, अदर है यहाँ पे, बाकी सारी सेटिंग्स आपको शो हो जाएंगी साउंड की जो अवेलेबल है। तो यहाँ आप देख सकते हैं Hindi 5.1 अवेलेबल है, इंग्लिश 5.1 अवेलेबल है। दोस्तों ये जी फाइव पे मैं आपको शो कर देता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं मूवी है मैं अटल हूँ, तो इसमें 5.1 शो हो रहा है, जिसको ओके करते हैं यहाँ से। इसके बाद रिज्यूम वॉच करते हैं। इसके बाद में इसमें जाते हैं दोस्तों सेटिंग्स में, आप देख सकते हैं हिंदी यहाँ पे सेलेक्टेड है, हिंदी ऑडियो, इसको ओके करता हूँ तो यहाँ पे हिंदी 5.1 का ऑप्शन भी आ रहा है। तो इस तरीके से आपका ये H D M I to optical converter है मेरा, ये 5.1 channel को सपोर्ट करता है। दोस्तों मैंने दो ऑप्शन आपको बता दिए, एक तो ब्लूटूथ का ऑप्शन है, उसमें आपको 2.1 channel का साउंड मिल जाएगा, और एक मैंने 5.1 channel का साउंड के लिए आपको बता दिया H D M I to optical converter. अब दोस्तों अगर आपको Dolby Atmos sound का एंजॉय करना है, Dolby Atmos soundbar आपके पास है और उसमें HDMI इन और HDMI out port है, तो आप Dolby Atmos sound का भी एंजॉय कर सकते हैं। इवन आपका tv में H D M I A R C optical कोई सा भी पोर्ट नहीं है। तो दोस्तों वो वाला सेटअप मैं आपको करके दिखा देता हूँ कैसे आपको अपनी amazon firestick है उसको Dolby Atmos soundbar में कनेक्ट करना है। दोस्तों ये मेरी सैमसंग की Q nine hundred A sound bar है। इसमें आप देख सकते हैं दो H D M I input port हैं, H D M I one, H D M I two और एक H D M I out है, और H D M I E R C और ए आर सी का भी काम करता है, यानी दोनों काम करता है। और tv से आप कनेक्ट करेंगे H D M I E R C port से तो साउंड आपका इधर से ट्रांसफ़र होगी tv से soundbar में। और अगर H D M I one और टू इसमें पोर्ट में कोई ऐसी डिवाइस कनेक्ट करेंगे जैसे आपकी amazon firestick है, तो इसके थ्रू में ये वीडियो आपका वीडियो पास थ्रू मोड में आउटपुट आपका tv में जाएगा। तो आपको ऐसे कनेक्ट करना है, जैसे कि आपका ये amazon firestick है, मैं इसमें कनेक्ट कर देता हूँ। इसके लिए अडेप्टर की जरूरत पड़ेगी, सीधा आएगा नहीं, अडेप्टर लगा, लगा देता हूँ मैं। दोस्तों ये वाला अडेप्टर है एक, इसका एक्सटेंशन कह सकते हैं, ये मैं कनेक्ट कर देता हूँ HDMI का यहाँ पे HDMI 1 में, और इसमें मेरी ये firestick को कनेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे, ये कनेक्शन हो गया। तो ये आपका HDMI 1 में कनेक्ट हो गया, और ये H D M I to T V लिखा हुआ है, E R C, A R C, इससे मैं उसको tv को कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ से मैं कनेक्ट कर देता हूँ इसको इस तरीके से। तो दोस्तों ये आपका कनेक्शन कंप्लीट हो गया। और इस कंडीशन में ज़रूरी नहीं है आपका H D M I E R C में tv को कनेक्ट करना, किसी भी पोर्ट में आप कनेक्ट कर सकते हैं, ये वीडियो मिलेगा केवल इस कंडीशन में। tv के अलावा दोस्तों आप चाहे तो monitor और projector को भी कनेक्ट कर सकते हैं, उस कंडीशन में भी आपको Dolby Atmos मिल जाएगा। तो ये कनेक्शन इस तरीके से कंप्लीट होगा। दोस्तों अगर आपको जानना है कि amazon firestick से monitor या projector कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो उस पर ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बनाई हुई है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। अब क्या होगा, सोर्स में जाके आपको H D M I one select करना है। तो यहाँ से जैसे मैं सोर्स में जाके H D M I one select कर लेता हूँ, H D M I one select हो गया।
जैसे आप देख सकते हैं HDMI 1 है, 2 है, वाईफाई है, ब्लूटूथ है, डी इन है, डायरेक्ट इन और HDMI 1। तो ये HDMI 1 यहाँ से सेलेक्ट हो गया। अब इसमें जो tv का जो सोर्स है उसमें आपको वही सोर्स कनेक्ट करना है जो कि आपका इसमें जिस पोर्ट से आपका ये soundbar कनेक्टेड है। दोस्तों आप देख सकते हैं soundbar इस पोर्ट से कनेक्टेड था मेरा HDMI ARC से, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। तो आपका वीडियो यहाँ से मिल गया है। We are adjusting a picture quality so that you can experience better use the screen. तो आपका ये वीडियो आउटपुट आपका tv में आ गया है। अब हम कोई Dolby Atmos कंटेंट प्ले करके देख लेते हैं, तो आपको पता चल जाएगा Dolby Atmos इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा। नेटफ्लिक्स में आके आर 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 को प्ले करके देख लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं ये यहाँ पे आर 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 मूवी है, इसमें फोर के भी शो हो रहा है और Dolby Atmos भी शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हैं amazon firestick को डायरेक्टली soundbar में, जिसमें HDMI input port हो और HDMI output port हो, और वो Dolby Atmos को अगर सपोर्ट करती है soundbar तो वीडियो पास थ्रू मोड में आपको tv में आपको डिस्प्ले मिल जाएगा। monitor और projector भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों ये amazon firestick है, इसकी कुछ सेटिंग्स में बताता हूँ। जैसे आप इसमें जाएंगे सेटिंग्स में, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा आपको डिस्प्ले एंड ऑडियो का। तो इसके बाद अगर नीचे आप जाएंगे तो इसमें ऑडियो एंड वीडियो डायग्नोस्टिक ये ऑप्शन आ रहा है, इसको सेलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं आपकी डिवाइसेस क्या-क्या चीज़ों को कंपेटेबल है। आप देख सकते हैं Dolby Atmos कंपेटेबल है, डॉल्बी डिजिटल प्लस भी एस है, डॉल्बी डिजिटल भी एस है, P C M audio S है, और वीडियो रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं फोर के को सपोर्ट कर रहा है, रिफ्रेश रेट सिक्सटी हर्ट्ज है, H D R ten H L G है और डॉल्बी विजन नहीं है। तो ये सारी सेटिंग्स आप इससे amazon firestick से भी देख सकते हैं अपने सेटअप में आपको क्या-क्या चीज़ें tv और soundbar सपोर्ट करती हैं, वो सारी डिटेल्स आपको इस स्क्रीन पे मिल जाएगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप amazon firestick को soundbar और tv से कनेक्ट कर सकते हैं और आपके tv में इवन आपका HDMI ARC और optical पोर्ट नहीं है, उस कंडीशन में आपको 5.1 channel, 2.1 channel और Dolby Atmos surround sound का भी आप एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो कृपया वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है और दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, यहाँ पे आपको ऐसे यूजफुल कंटेंट फ्यूचर में देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you.